हलो फ्रेंट्स वेलकाम टो डीजिटल लर्निंग मैं हूँ आर्विन चौदरी और आप देख रहे हैं डेटा साइंस सीरीज और आज हम कुछ टपल के इन्विल फंक्शन के बारे में देखेंगे जैसे की काउंट, इंडेक्स, देन मेंबर्शिप टेस्ट तो हम सब का एक-एक करके देखेंगे, तो सबसे पहला हम क्या करेंगे नई फााइल क्रियेट करेंगे यहां पर हमने एक नई फाइल क्रियेट की और यहां पर हम इसको सेव करेंगे ctrl s से औके और यह हमारा 29 वाला प्रोजेक्ट है तॉम्स को देंगे 29 and tuple functions functions अब हम क्या करेंगे एक tuple create करेंगे तो यहाँ पर हमने tp नाम से tuple create किया और इसके अंदर हम कुछ element लिये जैसे कि हमने लिया a then लिया b then हमने लिया c धैन यहाँ पर हम क्या करते हैं अगेन हम a फिरसे ले लिते then आगेन फिर हम b ले ले लिते b लिया then again हमने क्या लिया हँ पर a ले लिया अब हम क्या करेंगे 就jas tuple tool को printing करवाएंगे तो यहां पर print करवाने के लिए हम इसको लिखेंगे टपल टीपी अब हम क्या करेंगे, इसको प्रोग्राम को run करेंगे इसने हमें क्या दिया? टपल प्रिंट करके दे दिया अब suppose मैं इस टपल में चाहता हूँ कि मैं चाहता हूँ कि मेरे जी जाना चाहता हूँ कि मेरी जो ए करेक्टर वो कितनी बार आया या मैं इस ए करेक्टर की इस टपल के अंदर काउंटिंग करना चाहता हूं कि यह कितनी number of time कितनी number of time आया है तो इसके लिए हम यहाँ पर एक function हमारा होता है count function देखते हम इसका कैसे यूज़ करते है यहाँ पर हम print यहाँ पर लिखेंगे tp. यहाँ पर हम लिखेंगे count यह function है हमारा और इसमें वो character या वो item पास करेंगे जिसे हम जानना है कि वो कितनी number of time आया है तो इसके लिए हम यहाँ पर पास करेंगे a अब हम हम चेक करेंगे कि हमारा a है वो कितनी बार आया है इसके अंदर तो यह हम आप देख सकते है a तीम बार आया है similarly हम क्या है b को भी चेक कर सकते है यहाँ पर हम लेंगे tp. count यहाँ पर हम लेंगे pass करेंगे b को यह हमें बताएगा b कितनी बार आया है तो इसने हमें बता दिया b two times आया है अब यहाँ पर हमें एक हमारा होता है index function suppose मुझे यहाँ पर मेरा जो d है इसे चेक करना है कि यह कि इसका index क्या है तो यहाँ पर मैं क्या करता हूं print और यहाँ पर लेते tp. index और यहाँ पर इसमें एक parameter pass करना पड़ेगा हमें वह parameter pass करना पड़ेगा जिसका हमें index चेक करना है suppose यहाँ पर मैं d का चेक करना चाहता हूं कि d का index क्या है या d character का index क्या है तो यह हमें बताएगा कि इसका जो index है वह 2 है 0, 1 & 2 अब suppose मैं ऐसा item ले लेता हूं जो बहुत बारा है suppose मैं यहाँ पर ले लता हूं तो यह क्या करेगा left से right positive counting करेगा positive index करेगा और जो भी item first time मिलेगा उसका index वह प्रिंट करके दीगा suppose यहाँ पर हम लिखते है index then यहाँ पर हम लिखते है तो चूकि यहाँ पर अगर आप देख रहे होंगे तो A हमारे पास कितनी बारा है तो यह क्या करेगा सबसे पहले यहाँ पर A चेक करेगा और वह इसका index प्रिंट करके दीगा means यह left to right चलता है इसका cursor यह क्या करेगा यहाँ पर हम लिखते है जीरो इंडेक्स प्रिंट करके दीदिया means यह इसने क्या किया left to right यह indexing की और जब भी item first time मिल गया वह उसका index प्रिंट करके इसने दे दिया अब यहाँ पर एक और method होती है वह होती है हमारी membership test मुझे इसमें check करना है कि प्रिंट कोई item तपल के अंदर exist कर रहा और नहीं कर रहा तो इसको क्या बोलते है membership test suppose यहाँ पर मैं check करना चाहता हूँ कि A मेरा item इस तपल के अंदर exist कर रहा तो इसके लिए हम क्या लेते हैं, print, और यहां पर हम लेंगे a, then यहां पर हम लिखेंगे in, और यहां पर हम टपल का name देंगे, यहां पर हमने कहा किया, जिस item को चेक करना है, वो लेना है, then यहां पर in, keyword लेना है, and tp means, जो भी हमारा टपल है, उसे यहां पास करना, अब यहां पर हम चेक करते हैं, तो यहां पर हम चेक करते हैं, तो यहां पर कुछ गड़बर हो रही है, print, antp, और यहां पर, यह गलत लगे, okay, यह हमने, इसने हमें क्या दिया, true, अब यहां पर एक साइटम लेता हूं, जो इसमें एक्जिस्ट नहीं कर रहा है, suppose मैं यहां लेता हूं, p, p टपल के अंदर एक्जिस्ट नहीं कर रहा है, तो यहां पर मैं एक काम करता हूं, मैं इसको ऐसे रहने देता हूं, मैं यहां पर दूसरा ले लता हूं, print, यहां पर लेते हैं, p, in tp then हम p को check करते हैं यहां पर हमें देगा है यहां पर आप देख सकते हैं इसने हमें देगा फॉल्क मिस प इसमें exist नहीं कर रहा है तो यह हमने कुछ इसके function थे index, count और membership test तो आज के लिए इतना है thank you for watching this video